ये क्यूवक अपनी महिला मित्र के साथ कार में बैठा बात कर रहा था तबी वहाँ इंसानों की शकल में छुपी जानवरों की भीड़ा जाती है जिसके बाद यूवक और युवति का वीडियो रिकॉर्ड करने लगती है इतना ही नहीं कार में बैठी युवति से भेडियों के भीड़ छेड़ चाड़ करने पर उतारू हो जाती है समाज में छुपे ये असमाजिक तत्व उस घटना का खुद वीडियो रिकॉर्ड करते हैं जिसे खुद सोचल मीडिया पर वाइरल कर देते हैं वह तो वही बोला भी हम नहीं बोलेगा उतकर पर अनल भाई यार जाने रहा युद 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 नागर में चाड़ करेंगों मैं ये बता है जो एक झाल के उनके वाई आज चाबी नीगा शुय नहीं अगर ज़से को सब्सक्राइब करते को टोनि नहीं आज जविघ नहीं औरे इक तो है शु़िए भाई बाहर अगर ऐना शुपट देखार वुचन पर जादा हैं यह जादा टॉट्ट वाइरल वीडियो उन्नाव जन्पत की सदर कोतवाली की मगवरा चौकी छेतर का बताया जा रहा है और वीडियो वाइरल होते ही पुलिस महकमे में हडकम मच गया वाइरल वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि एक कार के अंदर एक युवक अपनी महिला मित्र के साथ है और कार के आसपास कुछ अराजकतत वो उनसे अबदरता कर रहे है विरोध करने पर वो लोग युवती के साथ छेड़ चाड़ करते दिखाई दे रहे है युवक गंगघाट को तवाली छेतर का निवासी बताया जा रहा है वाइरल वीडियो में दिखने वाले युवक की ओर से दावा किया गया कि वेह अपनी महिला मित्र के साथ गोकुल बाबा मंदिर के पास गया था जहां कुछ अराजक्तत्व वहां आ गए और इसके साथ अभधरता पूर्ण वेहवार वेअपशब्द कहने लगे इतना ही नहीं विरूद करने पर अभ्यात युवकों ने उसकी महिला मित्र के साथ शेल चाल करने शूरू कर दी किसी तरह वेह लोग वहां से अपनी जान बचा कर भाग निकले वही मामले में उन्नाव SP ने बताया कि वाइरल वीडियो लगबग एक से डेल साल पुराना है और आपसी रंजिश के कारण अब इस वीडियो को वाइरल करने की बात सामने आ रही है साथ ही SP दावा करते हैं कि CEO City को इसमें गहराई से जाच कर कारवाई के आदेश दिये गए हैं जबकि इस घटना में एक आरोपी को गरफतार करने की बात भी सामने आई है ब्योरो रिपोर्ट टाइम 24 न्यूज अगर हम से बात क्योंने आज़ाई तुम धीरे धीरे बोलो कोई तुम कब कुछ करतो नहीं रहा न अच्छा यह बतार नहीं हो रही है कुछ करना खेंगा नहीं किसी करने को सब्सक्राइब करें और हाँ बेल आइकन दबाना बिलकुल न भूले